कर्नाटक की जीत के यूं तो कई हीरो दिखाई देते हैं। Congress की इस जीत में एक ऐसा भी हीरो है जो पर्दे के पीछे था। हालांकि मैंने ये रिपोर्ट आपको पहले ही दिखाई थी और इस रिपोर्ट में हमने आपको बताया था कि Congress की रणनीति को कौन बना रहा है, कैसे काउंटर किया जा रहा है, क्या बीजेपी की जो ज़बरदस्त रणनीति कही जाती है उसको काउंटर करने वाला कोई मिल गया है। आपको याद होगा एक समय था जब प्रशांत किशोर और Congress की बहुत नज़दीकियां देखने को मिली थी। इतनी नज़दीकियां थी कि प्रशांत किशोर Congress में शामिल हो सकते हैं, इस बात की चर्चा भी चल रही थी, लेकिन बात नहीं बन पाई क्योंकि जो वो बड़ा पद चाह रहे थे, फ्री एंड चाह रहे थे, उसको लेकर Congress के कई नेता सहमत नहीं थे। बहरहाल एक और चेहरा जो प्रशांत किशोर के साथ में ही कभी किसी ज़माने में रहा, वो Congress के साथ में स्ट्रैटेजी बनाने के लिए आया और उनकी स्ट्रैटेजी बहुत शानदार साबित हुई। भारत जोड़ो यात्रा, उसके बाद कर्नाटक चुनाव और अब मध्य प्रदेश में क्या रणनीति बन रही है, ये मैं आपको इस रिपोर्ट में बताता हूं। ये सारी रणनीति जिन्होंने बनाई और इस प्रचंड जीत के पीछे जिनका हाथ बताया जा रहा है, उनका नाम है सुनील कानुगोलू। आज बात करते हैं सुनील कानुगोलू की इस चुनावी रणनीति के बारे में, जिसकी बदौलत कर्नाटक में Congress को बम्पर जीत मिली। पीएम मोदी और सीएम योगी की नैया पार लगाने वाला शख्स हैं सुनील कानुगोलू। कर्नाटक के बाद अब मध्य प्रदेश में क्या ये Congress की सरकार बनाएंगे, इनसे उम्मीदें बहुत हो गई हैं Congress को। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के सहयोगी रहे हैं सुनील कानुगोलू। उन्होंने अपनी टीम बनाई फिर और Congress के लिए रणनीति बना रहे हैं। सुनील कानुगोलू इन दिनों Congress के लिए ही काम कर रहे हैं। ऐसे में आइए हम आपको बताते हैं कि कौन है सुनील कानुगोलू और जैसा मैंने कहा मध्य प्रदेश के लिए क्या नई रणनीति बना रहे हैं और सबसे महत्वपूर्ण बात कर्नाटक के लिए उन्होंने क्या-क्या बड़ी बातें कही थी या बड़ी बातें सुझाई थी जिन पर चलते हुए Congress को ये जीत मिली है। कर्नाटक चुनाव में Congress की जीत के पीछे सुनील कानुगोलू का नाम बताया गया। Congress को जीत के लिए रणनीति बनाकर दी, काम भी आई है। यही वजह है कि Congress की जीत का क्रेडिट Congress के दिग्गज नेताओं के साथ साथ कानुगोलू को भी दिया जा रहा है। आपको बता दें कि Congress ने चुनाव को ध्यान में रखते हुए 2024 का लोकसभा चुनाव खासतौर पर ध्यान में रखते हुए पिछले साल ही मार्च में टास्क फोर्स का गठन किया था। इसमें सुनील कानुगोलू को बतौर चुनावी रणनीतिकार टीम में शामिल किया गया। चुनावी रणनीतिकार सुनील कानुगोलू को Congress का प्रशांत किशोर भी कहा जाता है। ऐसे में आइए आज हम आपको बताते हैं कौन है सुनील कानुगोलू, जिनके सहारे Congress 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ने वाली है। आमतौर पर मीडिया की सुर्खियों से दूर रहने वाले सुनील कानुगोलू बहुत ही मंझे हुए चुनावी रणनीतिकार हैं, जो पीएम मोदी को पहली बार प्रधानमंत्री बनाने और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को पहली बार मुख्यमंत्री बनाने में भी भागीदारी निभा चुके हैं। Congress के प्रमुख रणनीतिकार हैं सुनील कानुगोलू। सुनील कानुगोलू ही वो शख्स हैं जो कर्नाटक में Congress के प्रमुख रणनीतिकारों में से एक हैं। पूरे चुनाव के दौरान उन्होंने यह तय किया कि जनता के साथ व्यापक और विस्तृत संपर्क हो, इसके लिए रणनीतियां तैयार की। बीजेपी की ओर से दिए जा रहे चुनावी भाषणों और एजेंडे की भी काट निकाली और भ्रष्टाचार और कुशासन के आरोपों में उलझी भाजपा शासित सरकार को बेनकाब किया।
विधानसभा चुनाव में इतनी बड़ी सफलता हासिल करने का श्रेय पूरे Congress काडर को जाता है, लेकिन सुनील कानुगोलू चुनाव प्रचार के लिए नए नए तरीके ईजाद करने, लोगों की नब्ज जानने के लिए अलग अलग सर्वे लाने और इस तरह से एक उम्मीदवार को विजय दिलाने के लिए बधाई के पात्र हैं। कहा जाता है कि सुनील भी प्रशांत किशोर की तरह इवेंट और मीडिया मैनेजमेंट में माहिर हैं। कर्नाटक में भी कई सारे चुनावी कैंपेन उन्हीं के डिजाइन किए हुए हैं। चुनाव से पहले Congress का सबसे बड़ा कैंपेन कौन सा चला? पे सीएम। जी हाँ, ये पे सीएम का कैंपेन जो चर्चित रहा, ये सुनील कानुगोलू का ही आइडिया था। दरअसल राज्य के कॉन्ट्रैक्टर्स ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिट्ठी लिखकर राज्य की बीजेपी सरकार पर बड़ा आरोप लगाया था। आरोप यह था कि राज्य सरकार हर काम के लिए 40 परसेंट कमीशन मांगती है। इस मुद्दे को विपक्ष ने लपक लिया। Congress ने बीजेपी सरकार को 40 परसेंट वाली सरकार का तमगा दे दिया। पिछले साल सितंबर में Congress ने कमीशन खोरी के आरोपों पर बाकायदा एक कैंपेन लॉन्च किया कर दिया था। दीवारों पर पे सीएम के पोस्टर चिपकाए गए थे। क्यूआर कोड की तरह आपने देखा होगा, बड़े चर्चित हुए थे। इसमें क्यूआर कोड की तरह एक कोड बनाया गया था और इसमें सीएम बसवराज बोम्मई की तस्वीर थी और लिखा था यहाँ 40 परसेंट स्वीकार किया जाता है पे सीएम। यहाँ तक कि Congress ने 40 परसेंट सरकार नाम की एक वेबसाइट भी लॉन्च कर दी थी। पूरे चुनाव के दौरान 40 परसेंट एक कीवर्ड बना रहा जिसको लगातार राहुल गांधी भी उठाते रहे। इसी तरह नंदिनी और अमूल के बीच में विवाद को कन्नड़ अस्मिता से जोड़ना उन्हीं की रणनीति का हिस्सा रहा। भारत जोड़ो यात्रा के भी वो रणनीतिकार रहे हैं और भारत जोड़ो यात्रा का रिस्पांस प्रियंका खुद कह रही हैं कि जिन सीटों पर गए राहुल गांधी, करीब इक्यानवे सीटें बता रहे थे और उनमें जो प्रभाव जहां पर पड़ा उनकी यात्रा का, उनमें पचहत्तर परसेंट सीटें सीटें जो हैं वो जीत कर लाए हैं राहुल। तो प्रियंका खुद कह रही हैं कि भारत जोड़ो यात्रा का बड़ा फायदा मिला है। इसके रणनीतिकार भी सुनील कानुगोलू हैं। कर्नाटक के मूल निवासी होने के बावजूद सुनील की परवरिश चेन्नई में हुई है। एक मामूली प्रोफाइल रखने के बावजूद सुनील राजनीतिक क्षेत्र में काफ़ी पसंद किए जाते हैं। पिछले साल वो Congress के साथ जुड़े और उन्होंने सबसे पुरानी पार्टी के लिए रणनीति बनानी शुरू की थी। कन्याकुमारी से कश्मीर तक राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का श्रेय भी उन्हें दिया जाता है। दिलचस्प बात यह है कि कर्नाटक में 2018 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने भाजपा के साथ काम किया था, जो राज्य में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी। इस बार भी सुनील विजयी पक्ष में है। यह पहला मौका नहीं है जब सुनील कानुगोलू किसी राजनीतिक दल से चुनावी रणनीतिकार के तौर पर जुड़े। इससे पहले वो डीएमके, एआईएडीएमके और भारतीय जनता पार्टी के लिए भी रणनीति तैयार कर चुके हैं। ऐसे में आइए हम आपको उनका थोड़ा सा प्रोफाइल बता देते हैं कि कौन है सुनील कानुगोलू। वो मूलतः कर्नाटक के बेल्लारी के रहने वाले हैं। कर्नाटक जहां चुनाव हुआ उनका गृह प्रदेश था। वो भाजपा के प्रचार अभियान से जुड़े संगठन एसोसिएशन ऑफ ब्रिलियंट माइंड्स के संस्थापकों में से एक हैं। अभी वो माइंड शेयर एनालिटिक्स का नेतृत्व कर रहे हैं। चौदह चुनाव में शामिल हो चुके हैं और सुनील कानुगोलू ने एक साल पहले ही Congress की टीम को ज्वाइन किया है। मोदी योगी के लिए भी काम कर चुके हैं, उनके लिए भी रणनीति बना चुके हैं। चुनावी रणनीति बनाने वाले सुनील कानुगोलू का सबसे बड़ा योगदान दो के यूपी विधानसभा चुनाव में बीजेपी की शानदार जीत माना जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की पहली सरकार बनवाने के महत्वपूर्ण शिल्पकार बनने से पहले से ही इनका भारतीय जनता पार्टी के साथ पेशेवर ताल्लुकात कायम हो चुके थे। चुनाव रणनीति बनाने में प्रशांत किशोर ने एक तरह से इनकी उस्ताद इनके उस्ताद की भूमिका निभाई, जिन्होंने 2014 के लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी के चुनाव अभियान वाली टीम में इन्हें भी शामिल किया था। कानुगोलू तब प्रशांत किशोर के साथ थे जब 2014 में वो नरेंद्र मोदी के लिए चुनावी रणनीति बना रहे थे। तब मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे और प्रशांत के चुनावी प्रबंधन के बाद पीएम बने थे। इसके बाद प्रशांत किशोर पीएम मोदी और भाजपा दोनों से अलग हो गए और Congress समेत कई क्षेत्रीय पार्टियों के साथ काम किया। प्रशांत किशोर के सहयोगी के रूप में कानुगोलू ने पूर्व में भाजपा, द्रमुक, अन्ना द्रमुक और अकाली दल के साथ काम किया था। देखिए, एक व्यक्ति कभी भी आ, कोई चुनाव नहीं जिता सकता है, बात सही है, ये पूरा टीम एफर्ट होता है, लेकिन टीम सिंक में आए के लिए एक सही रणनीति की आवश्यकता होती है। इसीलिए भारतीय राजनीति में अब धीरे धीरे चुनावी रणनीतिकारों का, प्रशांत किशोर हालांकि इस कल्चर को लेकर आए और ये देखा गया कि जिसके साथ जुड़ते थे उसको काफ़ी फ़ायदा होता था। हालांकि खुद अपने आप में चुनावी रणनीतिकार होते हैं तमाम राजनीतिक दल और इनके मंझे हुए नेता, इसके बावजूद एक्सपर्ट्स की ज़रूरत होती है, एनालिटिक्स की ज़रूरत होती है, मुद्दों की ज़रूरत होती है। और Congress में एक बड़े बदलाव की बात हाल के दिनों में कही जाती है, वो बड़ा बदलाव यही है कि अभी तक अपने नेताओं पर या पुरानी स्ट्रैटेजीज पर या बड़े बड़े नामों के इर्द गिर्द जो रणनीति घूमती थी वो अब इन रणनीतिकारों के हिसाब से भी चल रही है। जब फ़ायदा हो रहा है तो, और ये राहुल की सोच भी कह सकते हैं, प्रियंका की सोच भी कह सकते हैं, ये युवा है, ये जानते हैं कि इन रणनीतिकारों का कितना फ़ायदा हो सकता है। सो सुनील कानुगोलू अब मध्य प्रदेश के लिए रणनीति बना रहे हैं। देखना है कि मध्य प्रदेश में कर्नाटक की तरह कौन सा दिलचस्प मुद्दा सामने आता है।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले। Amar Ujala कर चले।